Hello everyone, class twelfth RBSE विषय हिंदी, पाठ संख्या fifteen. Dear student, previous class में मैंने आपको ये तौलिया एकांकी पढ़ा रही थी। इसमें अब तक हमने ये पढ़ा कि किस तरह सफ़ाई को लेकर मधु और वसंत के बीच मतलब विचार विचार नहीं मिलते और किस तरीके से सफ़ाई की जो सनक मधु पर सवार होती है और वो किस तरह मधु और वसंत में तकरार का रूप धारण कर लेती है। मधु ने घर से अलग अलग तौलिए रखे, वह जिस काम के लिए और जिसके लिए <coughs> जो जो तौलिया रखा है उसी के इस्तेमाल पर ज़ोर देती है। उसका तौलिया कोई दूसरा इस्तेमाल करे, यह उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। और इसी बीच में वसंत के बहुत जोरदार तकरार होती है। वसंत मधु के ऐसे व्यवहार से काफ़ी तंग रहता है। इसी तकरार में वसंत से नाराज़ होकर मधु मायके जाने की तैयारी करती है। ठीक है, ये एक तौलिया को लेके कैसे आपस में दोनों के बीच तकरार होनी शुरू हो जाती है। मधु जो वो ज़्यादा साफ़ सफ़ाई रखने वाले महिला है, उसे ये लगता है कि हर चीज़ का तौलिया अलग होना चाहिए और किस तरीके से दोनों में तकरार होती है। यहाँ तक मैंने आपको कल पढ़ा दिया था। इससे आगे देखिए <clears throat> वसंत, फिर वसंत उसके मामा का उदाहरण देता है कि तुम्हारे मामा के घर गया, उसे सेव बनाने के लिए अलग से रेजर दिया, फिर मेरे सेव बनाने के बाद उसे फेंक दिया। रेडियो के पास से तुमने अपने आप को इन मिथ्या बंधनों में इतना जकड़ लिया है कि मेरा सा खुलापन भी तुम्हें अखरता है। अपने सिद्धांतों को तुमने सनक की हद तक पहुँचा दिया है। और उशी और निम्मो, मधु मधु बुनना छोड़ देती है। आपसे फिर उशी और निम्मो की बात चलाई। वसंत हँसते हुए, कल मिल गई बाज़ार में। मैंने पूछा, निम्मो <coughs> आई नहीं तुम इतने दिनों से? कहने लगी, हमको चच्ची से डर लगता है। हंसता है मधु उसी विषैली हँसी के साथ, मैं उन्हें खा तो जाती हूँ। वसंत तिपाई के पास, खाओगी तो तुम क्या, पर वे बच्चियाँ हैं। मन्नू, बच्चियाँ व्यंग से हंसती हैं। वसंत उनके व्यंग को सुना अनसुना करके तिपाई पर बैठते हुए, हंसना उनका स्वभाव है। वे वे हंसेंगी तो बेबात की बात पर हंसेंगी तो तुम्हारा एटिकेट बस दबे दबे घुटे घुटे फिर ऊह बेचारी किससे सिर हिल <coughs> सिर हिलाकर उठता है। जो आदमी जी भर खा पी नहीं सकता, हंसा हंसा नहीं सकता, वह जीवन में कर ही क्या सकता है। चिंताओं और आपत्तियों से बंद नहीं, क्या कम है जो जीवन की शिष्टाचार की बेड़ियों से जकड़ दिया जाए। यह न करो, वह न करो, ऐसे न बोलो, वैसे न बोलो, इन इन आदर्शों को कहा कहाँ अंत है? मधु चुप रहती है। वसंत, और फिर तुम्हारे इस <coughs> शिष्टाचार में वह स्निग्धता कहाँ है? तुम्हारे आने से पहले मैं देव और नारायण एक ही एक ही लिहाफ में बैठ जाते थे। जरा कल्पना तो करो, सर्दियों की सुबह या शाम एक ही चारपाई पर एक ही रजाई घुटनों पर ओढ़े चार पाँच मित्र बैठे, गप्पे चल रहे हों, सुख दुख की बातें हो रही हों, वहीं चाय आ जाती है साथ साथ बातें बातें होती हैं साथ साथ चुस्कियाँ लगती हैं। इस कल्पना में कितना आनंद है, कितनी कितनी स्निग्धता है। <coughs> अब मित्र आते हैं अलग अलग कुर्सियों पर बैठ जाते हैं, एक दूसरे पर बोझ मालूम होता है। चिड़िया तक तो फटकने देती नहीं हो तुम बिस्तर के पास, मैं तो इस तकलूफ से घुटा जाता हूँ। जाकर वसंत कुर्सी पर बैठ जाता है और हजामत का सामान ठीक से रखने लगता है। देखिए दोनों पति पत्नी में तकरार किसको लेकर हो रहा है? सिर्फ सफाई को लेकर। मैं मैं तकलूफ स्वयं पसंद नहीं करती, पर जब दूसरे को सफाई का कुछ भी ख्याल ना हो तो विवश हो इससे काम लेना पड़ता है। आप ही बताइए कितने लोग हैं जिन्हें सफाई की आदत है, कितने हैं जो हमारी तरह पाँव धोकर रजाई में बैठते हैं। वसंत, वहीं से पाँव धोने की मुसीबत रजाई में बैठने का लुत्फ ही किरकिरा कर देती है। कुत्ता भी बैठता है तो मधु दुम हिलाकर बैठता है। मनुष्य स्वभाव से ही स्वच्छता का प्रेमी है। मैं गंदे से घृणा करती हूँ। फिर स्वेटर बुनने लगती है। वसंत मुड़कर, घृणा यही तो मैं कहता हूँ, तुम्हें मुझसे घृणा है, मेरे स्वभाव से घृणा है, वातावरण मेरे वातावरण से घृणा है। उसी विषैली हंसी के साथ ये आप कह सकते हैं वसंत, तुम्हें मेरी हर बात से घृणा है, मेरे खाने पीने, उठने बैठने, हंसने बोलने, हंसता हूँ सीना फुलाकर हंसता हूँ और इसलिए उशी और निम्मो। मधु स्वेटर को फेंक कर, आपने फिर उशी और निम्मो की कथा छेड़ी। मुझे हंसना बुरा नहीं लगता, समय कुसमय का भी ध्यान होना चाहिए। उस दिन पार्टी में आते ही उशी ने मेरे कान पर चुटकी और निम्मो ने मेरी आंखें बंद कर दी। कोई <coughs> कोई समय था उस तरह हंसी मजाक का। मुझे हंसी मुझे हंसी मजाक से घृणा नहीं, अशिष्टता से घृणा है। मधु ने कहा, परले सिरे की अशिष्ट और असभ्य लड़की है। मदन की वर्षगांठ के दिन वे सब आए थे। निम्मो निम्मो इतनी चंचल लड़की है, पर वह तो बैठ गई एक और। यह नवाबजादी सैंडल समेत आ बैठी मेरे सामने टांगे पसारे। कौन बोल रही है? मधु। और उसके गंदे सैंडल मेरी साड़ी से बिल्कुल समीप आ गए। आप इस अशिष्टता को शौक से पसंद करें। मैं तो इसे कदापि पसंद नहीं कर सकती, जिसे बैठने, उठने, बोलने का सलीका नहीं। वह मनुष्य क्या पशु के समान नहीं है? वसंत गरज कर, पशु हो तुम, मुझे पशु समझती हो। तुम मनुष्य की प्राकृतिक भावनाओं को बाँध कर रखना चाहती हो, कठिन सिद्धांतों की बेड़ियों में। वसंत ने मधु से क्या कहा? तुम मनुष्य की प्राकृतिक भावनाओं को सिद्धांतों की बेड़ियों में बांधना चाहती हो ताकि उसकी रूह ही मर जाए। मुझे यह सब पसंद नहीं और इसलिए तुम मुझसे घृणा करती हो। तुम्हारी इस विषाक्त हँसी में मैं जानता हूँ कितनी घृणा छिपी है। मुझे डर है कि किसी दिन मैं सचमुच पशु न बन जाऊँ। अभी मेरा जी चाहा कि इस इस जलील से तौलिए उठाकर बाहर फेंक दूँ और मेरा जी चाह और मेरा जी जा चाह करता है कि तुम्हारी इस हँसी का गला घोट दूँ। घृणा घृणा तुम मेरी हर बात से घृणा करती हो, मुझे पशु समझती हो, वसंत ने कहा। मधु स्वेटर उठाते हुए भरे गले से, आप नाक हर बात को अपनी ओर ले जाते हैं, अपनी कल्पना दिल में वे बातें देखते हैं जो मैं स्वप्न में भी नहीं सोचती। मुझे आपसे घृणा है या नहीं, इसे मैं ही जानकर आपको मुझसे घृणा है। आप मुझसे शादी कर लिए मैं जानती हूँ, क्यों कर ली यह भी जानती हूँ, लेकिन विवाह के लिए आपका तैयार हो जाना यह नहीं बताता कि आपको मुझसे नफरत नहीं। इसका इसका क्रोध चाहे अब आप मेरी सफ़ाई पर निकालें, चाहे मेरी पोशाक पर या मेरे स्वभाव पर। वसंत तुम मधु, मेरा ख्याल था मैं आपको सुख पहुँचा सकूँगी, आपके अव्यवस्थित जीवन को व्यवस्था सिखा सकूँगी, किंतु मैं देखती हूँ कि मेरे समस्त प्रयास विफल हैं। आपको इस गंदगी, इस अस्वस्थता में सुख मिलता है। आपको मेरी व्यवस्था में सफ़ाई बुरी लगती है। मैं आपकी दुनिया में न रहूँगी, मैं आज ही चली जाऊँगी। उठ खड़ी होती है, टेलीफोन की घंटी बजती है। वसंत जल्दी से जाकर चोंगा उठाता है। वसंत, हेलो हेलो। देखिए मधु क्या कह रही है, मैं आज ही अपने मायके चली जाऊँगी। इतने में वसंत का कोई फ़ोन आता है। मधु नौकरानी को आवाज़ देते हुए, मंगला मंगला। स्नानाघर की ओर के दरवाजे से आती है। जी बीबी, मेरा बिस्तर तैयार कर दो, मेरा ट्रंक इस कमरे में ले आ। मंगला, बीबी जी आप? मधु, मैं जो कहती हूँ उठा ला। मंगला चली जाती है।
वसंत जी बहुत अच्छा <clears throat> कहते हुए चोंगा रख देता है और हंसता हुआ आता है। वसंत, मैं कहता हूँ तुम अपना सामान बांधने की सोच रही हो, पहले मेरा सामान तो ठीक कर दो। पहली गाड़ी से बनारस जाना है, अभी साहब ने आदेश दिया है, अपना सामान बाद में बांधना। हंसता है, पर्दा गिरता है। कुछ क्षण बाद पर्दा फिर उठता है। कमरा वही है, सामान भी वही है, सिर्फ इतना अंतर है कि जहाँ मेज थी वहाँ एक पलंग बिछा है, हेलो टेलीफोन है, उसके सिरहाने एक तिपाई पर रखा है। मेज ड्रेसिंग टेबल की जगह चला गया और श्रृंगार की मेज अपनी कुर्सी के साथ दाएँ कोने में सरक गई। वसंत पर मधु लिहाफ <coughs> लिहाफ घुटनों भर लिए दीवार के सहारे अन्यमनस्क सी आधी बैठी है, आधी लेटी है। कुछ क्षण बाद वह कैलेंडर की ओर देखती है। उसकी दृष्टि का अनुसरण करते ही मालूम होता है कि जनवरी का महीना है और नया साल चला गया, जिसका मतलब यह है कि मधु को हम दो महीने बाद देख रहे हैं। बाहर का दरवाज़ा खुला और तीखी हवा अंदर आ रही। लिहाफ को कंधों तक खींचते हुए नौकरानी आवाज़ देती है, मंगला मंगला, लेकिन आवाज़ इतनी हल्की है कि शायद मंगला तक नहीं जाती। मधु रजाई लेकर लेट लेट सी जाती है। कुछ क्षण बाद मंगला स्वयं ही आती है। मंगला, बीबी जी ये आप उदास उदास क्यों हैं? मधु लेटे लेटे जरा सी से, मंगला यह किवाड़ बंद कर दो, बर्फ सी हवा अंदर आ रही है। मंगला किवाड़ बंद करते हुए, मेरी बात का उत्तर नहीं दिया बीबी, यूँ ही कुछ तबीयत उदास है। कोई पत्र आया बाबूजी का? आया था शायद, आज कल में आ जाए। मंगला तो फिर विषाद से हंसकर, तबीयत कुछ भारी भारी सी है, शायद सर्दी के कारण। <clears throat> जरा उठकर, कौन? बाहर से दरवाज़ा तो खोलो। मंगला जरा किवाड़ खोलना। मंगला दरवाज़ा खोलती है, सुरो और चिंती आती है रजाई परे करके, अरे सुरो चिंती तुम यहाँ कैसे? आज ही सवेरे यहाँ उतरी। माता जी प्रयाग जा रही थी, सरिता बहन का ख्याल था कि दिल्ली भी देखने चले। ठहरी कहाँ? कर्नाट प्लेस में मलिक चाचा जी के यहाँ। देर से उनका अनुरोध था कि दिल्ली आए तो, और मुझे पत्र तक नहीं लिखा। इतने दिनों से मैं कह रही थी कि दिल्ली आओ तो सबसे पहले तुम्ही से मिलने आई, और माता जी कहती थी कुतुब मीनार। मैंने कहा कुतुब मीनार एक तरफ और मधु बहन एक तरफ। मधु कहकर कहका लगाती है और फिर दो घंटे से मारी मारी फिर रही है तुम्हारी तलाश में, लेकिन पता तो मेरा सुरो बहन भूल गई। इन्होंने तांगे वाले को भैरव के मंदिर चलने के लिए कह दिया। आश्चर्य से, भैरव के मंदिर?
चिंती और तांगे वाले तांगे वाला ले गया सब्ज़ी मंडी। कहाँ तीस हजारी में <clears throat> गिरजे के पास, गिरजा के पास। <clears throat> चिंती अपनी बात को जारी रखते हुए तब इन्हें ख्याल आया कि मंदिर तो हनुमान का है, वापस आई। मधु फिर ज़ोर से हंसती है और तब पता चला कि हम लोग तो यूँ ही परेशान होते हैं। घर तो तुम्हारा पास ही है मधु, लोग भी मैं जानती हूँ। वह इतना हंसना तुम कहाँ से सीख गई? तुम तो तुम तो थी जन्म से ही सिंडी। <clears throat> भाई साहब ने सिखा दिया इतने ज़ोर से कहकहे लगाना। बनारस गए हुए हैं दो महीने से, वहाँ के फर्म का मैनेजर बीमार पड़ गया है। अच्छा तो अच्छे हैं, मौज में है, लेकिन तुम खड़ी क्यों हो? इधर आ जाओ बिस्तर पर। <clears throat> नौकरानी मंगला मंगला, और एक कुर्सियाँ <coughs> छोड़ो, अब चली आओ इधर, पलंग पर बैठो लिहाफ लेकर। सुरो, लेकिन मेरे पाँव और मैं धो नहीं सकती इन्हें। अरे क्या हुआ, मैं तुम्हारे पाँव को जुराबें तो पहन रखी हैं तुमने, पर तुम्हारा बिस्तर कुछ नहीं होता बिस्तर को। मेरे बिस्तर का ख्याल छोड़ो, बस चली आओ इधर। बर्फ सी हवा अंदर आ रही थी। आपने आवाज़ दी थी बीबी जी, मंगला चाय बनाकर लाओ। तीनों घुटनों पर लिफाफ लेकर आराम से बिस्तर पर बैठ जाए। पुष्पा की शादी हो रही है अगले महीने लेफ्टिनेंट वीरेंद्र के साथ। वह लम सलम लमटीक सा आदमी, जोर सी हवा चलने चली, उड़ता चला जाए। मैं तो सोचती हूँ कि उसे पुष्पा जैसी मोटी मुटल्लों से प्रेम भी हुआ तो कैसे, और मैं इस बात पर हैरान हूँ कि पुष्पा उसे पसंद भी कैसे करती है। चेहरे पर तो उसके मनहूसियत बरसती रहती है और मालूम होता है जैसे वर्षा स्नानाघर का मुंह न देखा हो, वर्षों से स्नानाघर का। देखिए अब मधु में कितना परिवर्तन आ जाता है जब से वो बाहर चला गया, दो महीने से बनारस चला गया। कहाँ लाऊं चाय बीबी? वह मेज पर रख दो और एक प्याला बनाकर हमें दो। यह तिपाई सरकाकर इस पर बिस्कुट रख दो। आश्चर्य से मधु, अरे उठकर कहीं जाओगी या यहीं बैठी रहोगी? इस गर्म बिस्तर से उठकर डाइनिंग टेबल पर जाने चुका चाय का मजा उठने का प्रयास करते हुए हल्के से क्रोध से मधु, मधु हटाओ भी, अब बैठी रहो यहीं। चिंती व्यंग से। तो विवाह के बाद रानी <clears throat> मधुमालती ने अपना सब सिद्धांत बदल डालने का बदल डाले। अब डाइनिंग डाइनिंग टेबल के बदले बिस्तर पर भी चाय पीती है और बिस्तर पर ही खाना भी नोश फरमाती है। सुरो, कहाँ तो यह कि पानी का गिलास भी पीना हो तो डाइनिंग रूम में भागती थी और कहाँ कहाँ यह, अरे क्या रखा है इस तकलूफ में। अब सच कहूँ, इस इस समय किसका जी चाहता है कि इस इस नर्म नर्म बिस्तर पर बैठकर डाइनिंग टेबल पर जाए। तो बिस्कुट तो बिस्कुट लो और चाय का प्याला उठाओ, ठंडी हो रही है। सब चाय के प्याले उठा लेती हैं और चाय पीते पीते बातें करती हैं। सुरो ने, सुरो सुरो मैं पूछती हूँ, अगर चाय बिस्तर पर गिर जाए तो मधु तो क्या हुआ, चादर धुलवाई जा सकती है। और फिर किसी दिन सहसा पेश आने वाली दुर्घटना भय से कोई अपने रोज के सुख आराम को नहीं छोड़ सकता। सुख आराम, तुम बिस्तर पर चाय पीने का बहुत बड़ा सुख समझती हो। हंसती हैं दोनों। चिंती, और फिर सभ्यता संस्कृति देखिए, जो मधु साफ सफाई का पहले इतना अधिक ध्यान रखती थी, कुछ भी खाना कुछ भी करना, इसी साफ सफाई को लेकर उसकी अपने पति से नहीं बनती थी और किस तरीके से वो बनारस ऑफिस के काम से जाता है। और यही जो चिंती और सुरो इसके घर आती थी, पहले के रहन सहन में और अब में कितना बदलाव हो जाता है। तो ये बोलती हैं कि फिर सभ्यता और संस्कृति के पीछे सुरो, यह तुम क्या कह रही हो? क्या तुम चाहती हो कि इतना <coughs> इतना कुछ सीख समझकर मनुष्य फिर पहले की भांति बन जाए? नहीं, बर्बर बनने की क्या जरूरत है? मनुष्य सीमाओं को छूता हुआ क्यों चले? मध्य का मार्ग क्यों ना अपनाए? न इतना खुले कि बर्बर दिखाई दे, न इतना बंधे कि सन की। महात्मा बुद्ध ने कहा था। सुरो हंसकर, महात्मा बुद्ध तुम्हें तो क्या हो गया? सदियों पुराने गले सड़े विचारों को तुम सभ्यता पर लादना चाहती हो? चिंती, मनुष्य हर घड़ी हर पल प्रगति के पथ पर अग्रसर है। आज के सिद्धांत कल काम न देंगे और कल के परसों। मधु, बर्नार्ड शॉ, हटाओ ये बेजमा भैंस ले बैठी। मंगला, चाय का चाय का एक एक कप और बनाओ। चिंती बस गई, अब तो चलेंगे, इतनी देर हो गई हमें यहाँ आए। मंगला, हाथ धुला दो हमारे। मधु, अरे भाई एक एक प्याला तो और लो। नहीं, अब हम चलेंगे, यहाँ सब लोग परेशान हो रहे होंगे। हमने कहा, हम केवल मधु का घर देखने जा रहे हैं, एक आधा घंटे में लौट आएंगे। और यहाँ आते आते दो घंटे लग गए। चिंती, स्नानाघर किधर है? हम वहीं हाथ धो आती हैं।
मधु, अरे क्या धो <coughs> धोगी इस सर्दी में? सुरो, नहीं भाई, हाथ तो हम ज़रूर धोएँगे, चिप चिप कर रहे हैं। मधु तो मरो, मंगला इन, इनके हाथ धुलवा दो। बाथरूम, अरे बाथरूम में जाकर क्या करोगी, इधर बरामदे में ही धो लो। गीले हाथ लिए वापस आकर, तौलिए कहाँ है? तौलिया नहीं दे गई मंगला। अच्छा वह ले लो, खूंटी पर टंगे। देखिए बेटा, काई एकांकी की जो स्टार्टिंग हुई थी वो किससे दोनों में तकरार शुरू हुई थी, एक तौलिया को लेके, ठीक है। और आज वही मधु, मधु तुम भली भांति जानती हो मंगला, इन्हें अंदर से एक धुला हुआ तौलिया ला दो। चिंती भी गीले हाथ लिए जा रही है। मंगला तौलिया ले आती है और दोनों हाथ पहुंचती है। मधु, मैं कहती थी अभी कुछ देर बैठती नहीं <clears throat> भाई, अब कल जाने का प्रयास करोगी। प्रयाग नहीं, जरूर जाना, भूलना नहीं, और खाना भी यहीं खाना। हाँ हाँ अवश्य आएंगी। अब उठने का तकलूफ न करो, बैठी अपने गर्म लिबाफ में। दरवाज़ा हम बंद किए जाती हैं, बर्फ सी हवा अंदर आ रही है। मधु, मुझे एक प्याला और बना दो चाय। मंगला, ये कौन थी बीबी जी? मेरी सहेली <coughs> थी, कॉलेज में हम साथ साथ पढ़ती थी और हॉस्टल में भी साथ साथ रहती थी। जी बीबी जी। मंगला, जरा मेरी ओर देखकर तो बता, क्या मैं सचमुच बदल गई हूँ? मंगला, जैसे अपने आप मेरी सहेलियाँ कहती हैं मैं बदल गई हूँ, पड़ोसिन भी यही कहती हैं। जरा देखकर बता तो मंगला, क्या मैं वास्तव में बदल चुकी हूँ? मैं तो आठों पैर आपके पास रहती हूँ बीबी जी, मैं क्या जानूँ? अपनी बात जारी रखते हुए मेरी आंखों में देखकर बता मंगला, क्या मैं बदल सकी हूँ? इन इनमें घृणा की झलक तो नहीं? मंगला आश्चर्य से, घृणा मेरे व्यवहार में तकलूफ और बनावट तो नहीं? उसी आश्चर्य से बनावट, तकलूफ, बनावट, नफरत, तकलूफ, बनावट, नफरत, तीनों को मैं अपने दिल से निकाल देना चाहती हूँ। दो महीने पहले वे इसी बात पर <clears throat> बनारस में अपने काम से चले गए थे। मंगला, क्या कह रही हो बीबी जी? आप बाबूजी तो शून्य में देखते हो, उसका क्रोध अभी तक नहीं उतरा। इन दोनों महीनों में उन्होंने मुझे एक पत्र नहीं लिखा, एक पत्र भी नहीं लिखा। मधु, मैं कुशल से हूँ, अपनी कुशल का पता देना, या यहाँ मैनेजर बीमार है, जो ही स्वस्थ हो जाएंगे मैं चला आऊँगा। इन्हें तुम पत्र लिखना कहती हो, वे मुझसे नाराज हैं, उनका ख्याल है कि मैं घृणा करती हूँ। मंगला, तुम भी समझने में असफल होते हो। घृणा घृणा। मधु, यदि मैं बचपन ही में ऐसे वातावरण में पली हूँ जहाँ सफाई और सलीके का बेहद ख्याल रखा जाता था, और इससे मेरा क्या दोष? लगभग भरे हुए गले से से वे सफ़ाई <coughs> और व्यवस्था की मेरी इच्छा को घृणा बताते हैं। मैं बहुत तेरा यत्न करती हूँ कि इस सब सफ़ाई वफाई को छोड़ दूँ, इस तक तकलुफ्ता को तिलांजलि दे दूँ, पर अपने इस प्रयास में मैं कभी कभी मुझे अपने आप से घृणा होने लगी। लंबी सांस भरकर बचपन से जो संस्कार मैंने पाए, उनसे मुक्ति पाना मेरे लिए उतना आसान नहीं। अचानक अचानक दृढ़ता से पर नहीं, मैं इन सब वहमों को छोड़ दूँगी, पुरानी आदतों से छुटकारा पा लूँगी। वे समझते हैं मैं उनसे नफरत करती हूँ। आप क्या कह रही हैं बीबी जी? वे समझते हैं मैं हूँ, मैं उनसे, उनके स्वभाव से, उनके वातावरण से, उनकी हर बात से घृणा करती हूँ। मैंने इन दो महीने में अपने आप को बदल डाला, अपने आप को बिल्कुल बदल डाला। दरवाज़ा अचानक खुलता और वसंत प्रवेश करता। वसंत, हेलो हेलो मधु, क्या हाल है? हाल चाल है जनाब के? मंगला मंगला तांगे से सामान उतारती है और ये लो डेढ़ रुपया तांगे वाले को देता है। वसंत, कहो भाई क्या हाल चाल है? यह सूरत कैसी रोनी बना रखी है? मधु हंसने का प्रयास करती है। सूखा जाड़ा पड़ रहा है, जुकाम है चार दिन से। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा कि अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखा करो। सेहत सेहत दुनिया में <clears throat> दुनिया में जो कुछ है सेहत है। जीवन में तुम्हारी यह सफ़ाई और सुधरता ये नजाकतें इतना काम इतना काम न देंगी जितनी सेहत। यही यही ठीक नहीं रहती। ये सब किस काम के हैं? देखिए किस तरीके से मधु वसंत आता है। वसंत के मन में उसके प्रति कोई भी मतलब नफरत नहीं होता। वसंत हाथ मुँह धोकर उसी तौलिए का इस्तेमाल करता है जिसे कुछ समय पहले सुरु ने इस्तेमाल किया था। इसी बात पर मधु वसंत को फटकारने लगती है। उस पर फिर से सफ़ाई की सनक सवार हो जाती है। वह व्यंग में वसंत का उपहास करती है, जो वसंत आवेश में आकर अपनी व्यवस्था प्रकट करता है। इसी घटना के साथ कथानक समाप्त हो जाता है। ठीक है बेटा, ये कंप्लीट हो गई आपकी। ओके, चैप्टर कंप्लीट हो गया। Thank you.